नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल LPatel में। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ये मूंग की फसल हमारी लगी हुई है और काफ़ी किसान भाइयों के कमेंट आ रहे थे कि आपके वीडियो नहीं आए हैं, हमें मूंग की वैज्ञानिक खेती के बारे में आप पूरी डिटेल दें, किस प्रकार से हमें पानी लगाना है, कौन सी दवाई का उपयोग करना है और कैसा कैसा रिजल्ट हमारी फसल के ऊपर दवाइयों का आएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी मूंग की फसल जो है वो लग चुकी है और इसके अंदर तीन पत्तियाँ कहीं-कहीं पर बाहर आ रही है। इससे पहले ठीक आठवें दिन जब मूंग उगे थे उसके आठवें दिन हमने इसमें स्प्रे किया था। उसके अंदर हमने एक सावधानी रखी थी कि जैसे कि मैंने इससे पहली वाली वीडियो में बताया है कि किसी भी दवाई का उपयोग करना है लेकिन अच्छी वाली यूज़ करना है, मतलब कि आप कोराजन यूज़ कर सकते हैं, फेम यूज़ कर सकते हैं, स्पाइनोसाइड यूज़ कर सकते हैं, स्पाइनोटोरम यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपको लॉन्ग लास्टिंग और पहली तीन पत्ती पर्याप्त मात्रा में निकल जाए ऐसा रिजल्ट मिले। अब काफ़ी किसान भाई बोल रहे होंगे कि आप इमावेक्टिन बेंजोएट का क्यों नहीं बताते हैं, तो जो मेरी जनरल ऑब्जर्वेशन है और खेत में प्रैक्टिकल्स जो हमने किए हैं उसका ये कहना है कि इमावेक्टिन जब हायर टेम्परेचर बढ़ता है तो उसका रिस्पॉन्स जो है कम हो जाता है, क्योंकि इमावेक्टिन जो केमिकल है उसका बॉइलिंग पॉइंट जो है वो कम है, इसलिए वो जल्दी डिस्ट्रॉय हो जाता है और इल्लियों पर उतना प्रभावी नियंत्रण उसका नहीं आता। इसलिए हम इमावेक्टिन बेंजोएट का यूज़ करने का मना करते हैं। आप इंडोस्कार्ब का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके क्षेत्र में मिलते हो तो। तो आप वही केमिकल लें जो थोड़ा सा हैवी हो, जिससे कि आपके इंसेक्ट वगैरह आसानी से कंट्रोल हो जाए। अब बात आती है कि हम जैसे ये दवाइयाँ डाल रहे हैं तो इनका रिजल्ट कैसा मिला। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर हमने कोराजन को डाला है, मतलब टेक्निकल कोराजन का था, आप अलग-अलग कंपनी का ले सकते हैं, क्लोरेंटानिलिप्रोल। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसके अंदर डैमेज जो है बहुत कम ना के बराबर हुआ है और ये सबसे प्रथम अवस्था है। अगर आप इसके अंदर ये वाली पत्ती को खिला देते हैं, पहली पत्ती जो तीन आने वाली होती है इसे अगर खिला देते हैं तो आपका जो पौधा है वो करीब पंद्रह दिन का लेट हो जाता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, मेरे प्लॉट में अगर कहीं पर एक पौधा खाया हुआ दिख जाए तो मैं आपको बताऊंगा कि उस पौधे की स्टेज और बाकी पौधों की स्टेज में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा आपको। हालांकि मुझे ऐसा मिल नहीं रहा है, अगर मिलता है तो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि अभी तो जहां भी देख रहा हूं मैं पर्याप्त तरीके से इसमें तीन पत्ते आए हुए हैं, कहीं पर भी हमने इल्लियों को लगने नहीं दिया। और एक चीज़ और है कि अगर आप इल्लियों को लगने नहीं देते हैं तो आप कम डोज में ज़्यादा अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। और अगर आपके क्षेत्र में इल्लियाँ लग जाती है उसके बाद आप दवाई डालते हैं तो फिर आपको मात्रा भी हैवी रखनी पड़ती है, जिससे कि आपके पौधे को भी नुकसान होता है, क्योंकि कम मात्रा में रहता है तो पूरा मिट्टी के ऊपर चला जाता है केमिकल, और उसी के साथ आपकी जो दवाई है उसका भी नुकसान पड़ता है। इसलिए लगने ना दें, ज़्यादा बेहतर है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस पौधे को इल्ली खा चुकी थी। अब इस पौधे की स्टेज है कि ये नया अंकुर निकाल रहा है और उसी के साइड का पौधे की छः पत्तियां निकल चुकी है। मतलब ये करीब पंद्रह दिन का अंतराल होता है, इतना गैप जो कि एक पौधे के अंदर आ जाएगा, जिससे कि आपकी फसल लेट हो जाएगी और उधर मानसून आ जाएगा, जिससे आपको भारी नुकसान पड़ सकता है। तो पहले आठवें दिन आप सावधानी रखें कि आपको दवाई डालना ही है, चाहे आपके यहाँ पर इल्लियाँ दिखे या नहीं दिखे। दूसरी बात कि दूसरा पानी कब लगाएं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये तीन पत्ते हैं और ये तीन पत्ते हैं, मतलब अगर इस पौधे के अंदर टोटल पत्ती देखी जाए नीचे की दो छोड़कर तो छः पत्तियाँ आ चुकी है। तो आपको जो पानी लगाना है उसका सही समय ये है कि ये तीन पत्ती के बाद ये जो तीन पत्तियां हैं इनका साइज बढ़ जाना चाहिए। इसका मतलब ये कि पौधे की जो छः पत्तियां हैं वो प्रॉपर तरीके से बाहर आ जानी चाहिए और नई पत्ती की प्लानिंग बननी चाहिए। जब अगर आप पानी देते हैं तो इसकी वेजिटेटिव ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। अब काफ़ी किसान भाई बोलेंगे कि भैया ऐसा क्यों, तो उसका कारण भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि आप अगर जल्दी पानी लगाते हैं, तो मैं एक पौधा आपको निकाल के बताता हूँ। ये जो पौधे होते हैं इसके अंदर ये सूक्ष्म जड़ें होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसके अंदर ये सूक्ष्म जड़ें आ रही है, ये छोटी-छोटी जड़ें हैं। जैसे आप अर्ली स्टेज में पानी लगा देते हैं तो ये जो सूक्ष्म जड़ें हैं इनका विकास बिल्कुल ही बंद हो जाता है। जब जैसे ही इसका विकास बंद होगा तो ये पौधा हाइट लेने की बजाय इसके अंदर पीलापन आने लगता है, जो कि अर्ली पानी लगाने से आता है। और उसी के साथ जब जड़ों का विकास बंद होता है तो इसमें एथ्राकॉन्स की समस्या इतनी ज़्यादा आती है कि आप देखेंगे कि आपके पौधे कहीं-कहीं पर सूखने लगे हैं और फंगस जो है वो काफ़ी भीषण तरीके से इसके अंदर प्रकोप मारती है। लेकिन अगर आपके छः पत्ते प्रॉपर होने के बाद जब अगली पत्ती आती है उस टाइम पर अगर आप पानी देते हैं तो इसकी जो वेजिटेटिव ग्रोथ है वो इतनी ज़्यादा हो जाती है कि ये जो सूक्ष्म जड़ें हैं इनका विस्तार जो है काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। उससे फिर पौधा रुकता नहीं है, उससे कंटिन्यू ग्रोथ लेने लगता है, क्योंकि ये जब जड़ें बड़ी हो जाती है तो इनके पास से पर्याप्त भोजन पौधे के पास जाने पर लगता है और अगले दिन से ही ग्रोथ आपको नज़र आने लगती है। तो ये जो दो चीज़ें हैं ये आपको ध्यान रखनी है, जिससे कि आप मूंग की अच्छी फसल को पहली दो स्टेज तक ले जा सकते हैं। उसके आगे के लिए आप हमारी वीडियो पर बने रहें, हम आपको बहुत जल्द एक नई वीडियो लाकर देंगे। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।